सच बोलना बरगलाना है क्या? या राजनीति में सच नहीं बोलने की लोगों ने कसम खा रखी है? लेकिन आप ये कहें कि जी ट्वेंटी उन्हीं की देन है तो ये गलत है।
हाँ। नमस्कार, मैं शालिनी झा और आप देख रहे हैं saugandh tv. इन दिनों AIMIM के राष्ट्रीय अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी और उनके भाई अकबरुद्दीन ओवैसी अपने बयानों को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं। एक तरफ असदुद्दीन ओवैसी ने ये कह दिया कि मेघालय और गोवा में बीफ बैन नहीं है क्योंकि वहां पर आ, मम्मी कहते हैं, जबकि महाराष्ट्र में बीफ बैन है क्योंकि वहां पर माँ कहते हैं। दूसरी तरफ अकबरुद्दीन ओवैसी, उनके भाई ने ये कहा कि हमें ना चाय वाला प्रधानमंत्री चाहिए ना चौकीदार। तो इन्हीं मुद्दों को लेकर बातचीत करने के लिए हमारे साथ AIMIM के नेता मनमोहन झा गामा मौजूद हैं। जिस तरीके से पहले असदुद्दीन ओवैसी जी के बयान पर आते हैं, क्यों उन्होंने एक बार फिर से जो है टारगेट करने का काम शुरू कर दिया है? क्योंकि ऐसा तो उन पर आरोप लगता ही लगता रहता है कि वो मुसलमानों को बरगलाने की बहुत कोशिश करते हैं।
सच बोलना बरगलाना है क्या? या राजनीति में सच नहीं बोलने की लोगों ने कसम खा रखी है? राजनीति में अगर सच कोई बोलता है तो ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का राष्ट्रीय नेतृत्व बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब सच बोला उन्होंने, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष कहता है कि मैं बीफ खाता हूं।
हाँ, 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 हाँ,
और हिंदी पट्टी में जिस तरह तरीके से गौ रक्षा के नाम पर हत्याओं का एक सिलसिला सा बन गया है, आप किसी खास वर्ग को टारगेट करके इस तरीके का कारनामा करोगे तो क्या मैं उसके पक्ष में भी ना बोलूं?
हम्म,
इतना तो मैं डरफोक हूं नहीं। ठीक है कि आप भीड़ में घेर करके मॉब लिंचिंग करके आप लोगों का शिकार कर रहे हैं, एक खास वर्ग का शिकार कर रहे हैं, ये कहां से संविधान आपको इजाजत देता है?
हम्म,
और गौ रक्षा की बात करते हैं, ये सरकार क्या कर रही है, पुलिस क्या कर रहा है, सवाल उठता है नहीं उठता है? आप सीधा ये कह दो कि गौ का जो हत्यारा है ये मुसलमान है या गौ की तस्करी मुसलमान कर। मैं समझता हूं अगर आप अभी देख लें आज हमारे गौ माता की स्थिति हिंदी पट्टी में क्या है। हमारी माँ जब तक हमें पैसा देती है, हमारी माँ जब तक हमारा देखभाल करती है, तब तक तो वो हमारी माँ होती है।
हम्म,
आज भी अगर आप वृद्धाश्रम में जाके देख ले तो सबसे ज्यादा हम गौ माता को मानने वालों की माँ ही वृद्धाश्रम में है।
हम्म, हम्म,
तो और अगर गौ तस्करी हो रहा है, गौ को पालते कौन है?
हम्म, हम्म, जी,
हम पालते हैं, आप पालते हैं। अब दूध उसने नहीं दिया तो आप उसे बेचने का काम करते हैं। आप अपनी माँ को, जिसे आप माँ कहती हैं,
तो ये सर, ये मम्मी और माँ का जो कैटेगराइज कैटेगराइज किया है इन्होंने, ये गलत नहीं है, क्योंकि गाय तो हर को गाय को मानने वाला हिंदू है, उनके लिए माँ है गाय माँ।
बिल्कुल देखिए माँ माँ है, चाहे मम्मी कह लें आप या मॉम कह लें आप,
हाँ, हाँ। लेकिन सर ये तो फिर बात घुमाने वाली बात हो गई, तो फिर वो माँ भी तो कह सकते थे ना।
नहीं नहीं, अब अब वो वहाँ का कल्चर ऐसा है कि मम्मी ही कहा जाता है, वहाँ का कल्चर है मम्मी कहते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ,
अब गॉड कह लो, भगवान कह लो, आप जो भी कुछ कहते हो, रास्ता तो वहीं तक जाके पहुंचता है ना।
हाँ, हाँ,
तो अगर उन्होंने मम्मी कही है तो उस साइड का कल्चर है मम्मी कहना। हिंदी पट्टी में माँ कहना कल्चर है तो माँ कह दिया, उन्होंने क्या गलत?
हाँ। तो फिर लोग विवाद क्यों बना रहे हैं? कह रहे हैं जिस गाय माता की हिंदू पूजा करते हैं उसमें भी ओवैसी ने कहीं ना कहीं अब दो शब्दों का प्रयोग करना शुरू कर दिया है।
नहीं नहीं नहीं, ओवैसी साहब दो शब्दों का प्रयोग नहीं कर रहे हैं। हाँ, ये लोग जिनको गौ माता की सुरक्षा नहीं करना है, गौ माता की रहन सहन की बेहतर व्यवस्था नहीं करनी है इनको, लेकिन गौ माता के नाम पर हिंदू वोट कैश करना इनकी प्राथमिकता में है।
हाँ, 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 हम्म, हम्म, हम्म,
हिंदू गौ हिंदू लोग यानी कि हिंदुओं की भावनाओं को कुरेद करके वोट प्राप्त करना इनकी रणनीति में है। लेकिन हमारा और हमारे नेता की रणनीति किसी भी जीव जंतु या मानवता को लेकर के वोट प्राप्त नहीं करना है।
हम्म,
हमें उसके जो आम मूलभूत समस्याएं हैं उसको लेकर के हम चाहते हैं कि जनता के बीच लोग जाए और हम भी चलें और जो पार्टियां हैं वो भी चलें।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन जो सत्ता में बैठी पार्टी है वो उसे अपने काम पे विश्वास नहीं है।
हम्म, हम्म।
उसे कभी गौ माता को लेकर के चुनाव लड़ना होता है, कभी हिंदू मुस्लिम को लेकर चुनाव लड़ना।
लेकिन बीजेपी कहाँ गौ माता को लेकर आई है सर? बीजेपी ने तो कुछ गौ माता पर अभी तक कहा भी नहीं है। हालांकि बीजेपी के अध्यक्ष जो, जो, जो एक नेता है उन्होंने साफ बीफ पर बयान दिया था, लेकिन इन सब मुद्दों में कहीं ना कहीं ओवैसी जी तो अलग ही नजर आ रहे हैं ना, या फिर राजनीति शुरू कर दी ओवैसी ने एक बार फिर से।
नहीं नहीं, ओवैसी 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 जी ओवैसी जी का स्टैंड क्लियर है।
हाँ,
हम ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के लोग न किसी की भावना को ठेस पहुंचाना चाहते हैं, न धार्मिक रूप से, न रख रखाव से, न पहनाव से, न भाषा से, क्योंकि हम संपूर्ण हिंदुस्तान को अपना एक मानते हैं।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, एक मानते हैं, लेकिन बात बात पर कहीं ना कहीं वो हिंदू मुस्लिम जरूर ले आते हैं। नासिर और जुनैद पर तो बयान देते हैं, पर कन्हैया लाल पर चुप हो जाते हैं। ये किस तरीके की बात है?
नहीं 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 नहीं, नहीं। ये आप ये आप आरोप लगा रही हैं ना, ना वो कन्हैया लाल पे चुप थे जब
हाँ, हाँ, आरोप नहीं सर, सवाल आपसे कर रहे हैं क्योंकि खुद आप AIMIM के नेता हैं।
नहीं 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 कन्हैया लाल की जब हत्या हुई तो सबसे पहले अगर उसका घोर निंदा और कार्रवाई की मांग किसी ने की तो वो हमारा नेता बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी था।
हाँ, हाँ, हाँ,
और अगर आज नासिर और जुनैद की जो हत्या, निर्मम हत्या की गई, हिंदुस्तान के किसी राजनीतिक दल ने उस परिवार की सुध नहीं ली।
हाँ, हाँ।
सर्वप्रथम अगर किसी ने लिया तो वो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी।
अच्छा सर, ये सर नासिर और जुनैद को कहते हैं कि शहीद का दर्जा दिया जाए, तो कन्हैया लाल पर शहीद का दर्जा दर्जा के लिए ओवैसी जी आगे क्यों नहीं आए थे?
क्या कन्हैया जी रोक रहे हैं?
हाँ।
ये कन्हैया को शहीद का दर्जा देने से हमारे नेता ने रोका?
रोका नहीं पर कहा नहीं सर, नासिर और जुनैद के लिए आ गए, यहाँ हिंदू मुस्लिम सर समझ आ गया।
नहीं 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 नहीं, हिंदू मुस्लिम नहीं है, हिंदू मुस्लिम नहीं।
हाँ। हाँ।
अब आप देखो जिस तरीके से उसकी हत्या हुई है, उस परिवार, उस बेटी को देखिए आप, उस बेटी की उम्र को देखिए आप, किस स्थिति में वो अपना जीवन यापन कर पाएगा, ये तो भगवान ही मालिक है।
हाँ। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन सरकार अब तक आंख मुंदे बैठी है, सरकार की तरफ से अभी कोई ऐसा कार्य नहीं किया गया जिससे कि उस परिवार को संतुष्टि हो कि अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई हुआ या उस मृत आत्मा को शांति पहुंचे कि हमारे जो हमारे साथ इस तरीके का दुर्व्यवहार किया उसके साथ कानून ने अपना काम किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
आखिर कानून इतना मौन क्यों?
हम्म। हम्म। अच्छा सर, ये असदुद्दीन ओवैसी की जहां बात हो रही है, वहां उनके ही भाई अकबरुद्दीन ओवैसी ने यह बयान दिया कि ना हमें चाय वाला चाहिए ना चौकीदार। किस तरीके का बयान है? क्या ये प्रधानमंत्री पद की गरिमा को ठेस नहीं पहुंचाता?
नहीं, मैं नहीं समझता कि इससे प्रधानमंत्री गरिमा को ठेस पहुंचता हो। आप खुद सोचो, क्या देश का प्रधानमंत्री चाय बनाने वाला होना चाहिए?
हम्म।
क्या देश का प्रधानमंत्री चौकीदार होना चाहिए? नहीं, देश का प्रधानमंत्री इंटेलेक्चुअल होना चाहिए।
हम्म।
देश का प्रधानमंत्री संविधान को समझने वाला चाहिए।
हम्म।
देश का प्रधानमंत्री भारत की एकता और अनेकता और अखंडता को अक्षुण्ण किस प्रकार रखा जाए।
तो आपको क्या लगता है कि एकता कहाँ खराब हो रही है, अक्षुण्णता या फिर अखंडता कहाँ खराब हुई है? सिविलाइजेशन तो भारत का हो ही रहा है, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत को मिल गई है, इससे विपक्ष को कोई खुशी नहीं है क्या?
नहीं नहीं, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता मिली, हमें खुशी है, कोई दिक्कत नहीं। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता मिली, विश्व में कहीं ना कहीं हमारा एक स्थान बना।
हाँ, हाँ, हाँ,
लेकिन आप ये कहें कि जी ट्वेंटी उन्हीं की देन है तो ये गलत है।
हाँ। तो सर विपक्ष तो आज तक नहीं ले पाया इसको।
यानी कि किसी भी मकान का निर्माण करने के लिए नींव का मजबूत होना आवश्यक होता है।
हाँ, हाँ,
तो जिस दिन देश हमारा आजाद हुआ था उस दिन 40 करोड़ की जनसंख्या में सरहदों पे चार दीवारी भी नहीं थी, राइफलें नहीं थी हमारे पास संपूर्ण मात्राओं में।
हाँ, हाँ, जी, हाँ,
लेकिन जब ये सत्ता में आए हैं तो आते ही इन्होंने विक्रांता का उद्घाटन किया।
हाँ, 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 हाँ,
इन्होंने विक्रांता का नींव नहीं डाला था। तो अगर आज हिंदुस्तान का फाउंडेशन इतना मजबूत है तो कहीं ना कहीं हमारे बुजुर्गों की देन है।
हाँ। अच्छा चलिए सर, एक आखिरी सवाल कर लेती हूँ। चुनाव भी नजदीक है, अब 24 का चुनाव आ गया है, कहीं ना कहीं पार्टियों की तैयारियां जो है वो शुरू हो चुकी हैं। इस बीच हर बार ये आरोप लगता है कि AIMIM जो है वो भाजपा की बी पार्टी है, कहीं ना कहीं जहां जहां चुनाव होते हैं वहां वहां AIMIM बीजेपी को जो है वो फायदा पहुंचाती है। ये बयानबाजी जो ओवैसी जी की चल रही है, ये भी तो कहीं भाजपा को फायदा पहुंचाने के लिए नहीं है।
दरअसल भारतीय जनता पार्टी हमारे बढ़ते कद से घबरा रही है और ये जो शब्द जो ईजाद होता है कि भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है, ये शब्द किसी और का नहीं है, नागपुर से चला हुआ शब्द है।
हाँ, हाँ, हम्म,
वो नहीं चाहते कि भारतीय जनता पार्टी को कड़ा टक्कर दे सके बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, उनकी पार्टी, क्योंकि आज हमारा जनाधार बढ़ता जा रहा है।
हाँ, हाँ, हाँ,
आज हिंदुस्तान के हर स्टेट में लोगों ने हमें स्वीकार किया है, पतंग चुन चुनाव चिन्ह को स्वीकार किया है।
हाँ, हम्म। हम्म।
आप देखेंगे 2024 में यही चुनाव आयोग हमें राष्ट्रीय पार्टी की मान्यता देने जा रही है।
हम्म। तो चलिए, क्या कुछ कहा है AIMIM के नेता मनमोहन झा गामा ने, ये आपने सुन लिया। वीडियो में फिलहाल इतना ही। हाजिर होंगे एक नए मुद्दे एक नए वीडियो के साथ। आप देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए saugandh tv को लाइक share सब्सक्राइब करें। मुझे दीजिए इजाजत। कैमरा पर्सन सुमित के साथ शालिनी झा, उत्तर प्रदेश, saugandh tv.
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।